जब मुझे ट्रेन की कंफर्म टिकट नहीं मिलती तो मैं वेटिंग टिकट ही ले लेता हूँ। रेलवेज में एक vip quota होता है, जिससे वेटिंग टिकट कंफर्म हो जाती है। मेरे पापा Indian railways में हैं तो जब कोई वेटिंग टिकट कंफर्म करानी हो तो वो vip quota पर किसी ऑफिसर के साइन करा के रेलवे हेडक्वार्टर्स में भेज देते हैं। टिकट कंफर्म होगी या नहीं, ये हमें ट्रेन के चलने से चार घंटे पहले ही पता चल जाएगा। वैसे तो ज़्यादातर टाइम vip quota से टिकट कंफर्म हो जाती है, लेकिन कभी कभी बड़े ऑफिसर का कोटा आ जाता है तो फिर उस ऑफिसर की एप्लीकेशन को प्रेफरेंस दी जाती है और उसकी नीचे वाली एप्लीकेशंस रिजेक्ट हो जाती है। थर्टी फर्स्ट मार्च को हमारी रात की ट्रेन थी, लेकिन मुझे शाम को ही पता चल गया कि vip quota से मेरी टिकट कंफर्म नहीं हुई। इसलिए मैंने जल्दी से MakeMyTrip में जाकर बस ढूंढना शुरू कर दी। मुझे वॉल्वो बस चाहिए थी और यहाँ इसका प्राइस सत्ताईस सौ पचास दिखा रहा था। मैं इससे पहले कभी बस में दिल्ली नहीं गया था तो इसलिए मुझे प्राइस का आइडिया नहीं था। फिर मेरे एक फ्रेंड ने मुझे कहा कि सत्ताईस सौ पचास जम्मू से दिल्ली के लिए बहुत ज़्यादा है। फिर मैंने MakeMyTrip में जाकर अगले दिन के लिए इसी बस का प्राइस देखा तो सिर्फ सत्रह सौ पचास था। मतलब अगर आप बस चलने के तीन चार घंटे पहले बुकिंग करवाएंगे तो MakeMyTrip में ज़्यादा रेट दिखाएगा। ये हमारी मजबूरी का फ़ायदा उठाते हैं, लेकिन फिर बस स्टैंड जाकर on the spot ticket book कराने में रिस्क भी तो होता है ना, क्या पता टिकट ना मिले। लेकिन सीधा सीधा टिकट के हज़ार रुपए बढ़ा देना कितनी गलत बात है। इसलिए MakeMyTrip से एक दिन पहले ही बुकिंग करानी चाहिए, नहीं तो आपको ज़्यादा पैसे देने पड़ेंगे। Thank you.